दो परसेंट नीचे है सर यूरोप। कच्चा तेल भी रिएक्ट नहीं कर रहा है इस समय, 116 पर ही है कच्चा तेल, तो आ, ज्यादा रिएक्शन फिलहाल रशिया पर ही आ रहा है, बाकी जगह पर उतना रिएक्शन इस समय नहीं आया।
और डाउ फ्यूचर तो पहले ही गिर गए थे, ऐसा नहीं कि अभी गिरे, हाँ गिरे जरूर हैं लेकिन पहले से गिरे।
हाँ, तीन सौ साढ़े तीन सौ थे।
तो दीप दो चीज है, पहली चीज तो है कि बचे हुए समय के लिए 15,800 सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। बराबर बराबर ओपन इंटरेस्ट है पुट और कॉल में नब्बे नब्बे लाख शेयरों का, और तीस तीस लाख शेयर आज ही जुड़े थे। एकदम 15,800 का पुट और कॉल राइटर दोनों ही तगड़े खड़े हैं, पुट राइटर बेच के प्रीमियम कमाने के चक्कर में। तो ज्यादा संभावना तो ये दिखती है कि आप एक्सपायरी 15,800 के आसपास ही करें।
बिल्कुल।
लेकिन अगर समझो कोई बड़ा मूव आया जो कि आ सकता है डाउ फ्यूचर्स को देख के, तो नीचे की तरफ 100 पॉइंट नीचे इमीडिएटली स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और वो है 15,700 पर एक करोड़ तीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है जो हाईएस्ट है। 15,900 पर हाईएस्ट तो नहीं है लेकिन एक करोड़ पैंतीस लाख शेयरों का। मतलब एक चीज बताऊं, बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से ट्रेड हो रहे हैं ऑप्शंस में, दोनों तरफ की प्रीमियम कमाने की तैयारी राइटर्स की तरफ से हो रही है। अब राइटर्स वाकई में समझदार साबित होंगे या 300 पॉइंट डाउ फ्यूचर्स नीचे होने की वजह से उनके राइटिंग वाले मामले सही गलत पड़ सकते हैं, ये वक्त बताएगा, क्योंकि 300 पॉइंट डाउ फ्यूचर्स नीचे होने के बावजूद हम ज्यादा गिर नहीं रहे।
जी। बिल्कुल सर।
सो आई थिंक ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। फिलहाल जो है वो 15,700 15,900 आपको रेंज दिखा रहा है। 15,700 के आसपास आपको खरीदारी करनी है, 15,900 के आसपास प्रॉफिट बुकिंग करनी है और 3 बजे तक आपका 15,800 को होल्ड करना है जरूरी, ये ध्यान में रखिए। निफ्टी के लिहाज से रुझान अगर आप मुझे पूछेंगे तो थोड़ा सा नीचे की तरफ 60% है, ऊपर की तरफ 40%।
नीचे की तरफ सिक्सटी परसेंट। अच्छा, हम्म, समझदारी रहे, ठीक है।
थोड़ा ऊपर में हल्का रहने में थोड़ी सी समझदारी ज्यादा है क्योंकि आपको ग्लोबल सपोर्ट नहीं है। आज आप अगर <coughs> ग्लोबल मार्केट्स के मुकाबले में मजबूती दिखा रहे हैं तो सिर्फ एक ही वजह से आपके मार्केट ओवरसोल्ड है और मंथली एक्सपायरी है। शायद अगर ये ओवरसोल्ड मार्केट में मंथली एक्सपायरी नहीं होती तो आप इतना मजबूत आज हो नहीं पाते। डाउ फ्यूचर्स को देखकर ठीक है, करेंसी और रुपया थोड़ा सा आपके फेवर में आया, लेकिन उतना नहीं कि जिसकी वजह से आप दुनिया भर में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग आज रहो, ऐसा तो कुछ भी नहीं हो रहा।
यस।
तो आज एक्सपायरी का इंपैक्ट है इसलिए आप ज्यादा कम, तो ऊपर में मौका मिले तो थोड़ा सा हल्का करने की कोशिश कीजिए। पॉइंट नंबर 1, बैंक निफ्टी 33,500 ही Make Or Break लेवल है जहां पर आप ट्रेड कर रहे हैं। 33,500 के पुट पर 35 लाख शेयर हैं, कॉल्स में 42 लाख शेयर हैं। थोड़ा सा शॉर्ट साइड वाले का अपर हैंड है। नीचे की तरफ तैंतीस दो सौ, तैंतीस तीन सौ की रेंज में सपोर्ट है, ऊपर तैंतीस छह सौ, तैंतीस सात सौ की रेंज में रुकावट है।
हम्म, ओके।
ज्यादा और रेंज बड़ी दूं जो हिसाब से बन रही डेटा से, तैंतीस एक सौ, तैंतीस तीन सौ इस रेंज में आएगा तो खरीदारी करनी है।
हम्म, ओके।
तैंतीस छह सौ, तैंतीस छह सौ, तैंतीस आठ सौ की रेंज में आएगा तो बिकवाली करनी है। तैंतीस पांच सौ Make Or Break लेवल है आपके लिए आगे चलते हुए। तो <clears throat> यहाँ पर भी वही हाल है, ऊपर में टिकना मुश्किल होता दिख रहा है, लेकिन आप जोर से गिर भी नहीं। पता नहीं ऐसा फील आ रहा है दीप कि आखिरी एक घंटे में कुछ बड़े मुंह के लिए बाजार तैयार हो रहे हैं, ऐसा फील आ रहा है।
हम्म, हम्म,
लेट्स सी, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ हीरो या जीरो ट्रेड देने का।
किस तरफ? <laughs>
किस तरफ ज़्यादा संभावना नीचे की तरफ का बन, सिक्सटी परसेंट नीचे की तरफ ज़्यादा संभावना नीचे की तरफ की बन रही, तो मैं थोड़ा सा मुझे समय दीजिए, कोशिश करता हूँ अगर मेरे को वाकई में लगे हाई रिस्क रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा फेवरेबल कम हो रहा है, हाई रिस्क पे आ रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा इंतजार कर रहा हूँ, लेकिन मुझे कंफर्ट कम आ रहा है थोड़ा सा ऊपर के लिए, तो बस बात ही थी।
किस तरफ? सिक्सटी फोर्टी आपने वैसे गिर, गिरने की तरफ बोला है। ठीक है सर, आइए, तो ये है आपके लिए इस समय एलजी की स्ट्रैटेजी। कुछ बड़ी मूव आ सकती है बट गिरावट की तरफ ज्यादा आपको इस समय मूव आती हुई दिख सकती है। थोड़ा कंफर्ट बाजार के लिए कम आ रहा है।